मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकी में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं भविष्यवाणी की पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 24 दिसंबर 2023, मार्गशीर्ष शुक्ल त्रयोदशी पर चंद्रमा वृष राशि और कृतिका नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा सात, शुभ रंग रहेगा सिलेटी, शुभ दिशा रहेगी ईशान, राहु काल रहेगा शाम को साढ़े चार बजे से शाम छः बजे तक का। दिन का रवि योग रहेगा रात को नौ बजकर उन्नीस मिनट से लेके अगले दिन सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को छः बजे से लेके रात को आठ बजकर इकतीस मिनट तक। ये प्रदोष काल का समय है और विशेष दो पर्व हैं देवाधिदेव महादेव के। पहला पर्व है कार्तिकाय दीपम, मार्गशीर्ष कार्तिकाय दीपम, और दूसरा पर्व है रवि प्रदोष। बड़ा खास दिन है देवाधिदेव महादेव का। ऐसे में आपको बताएंगे विशेष उपाय में कैसे देवाधिदेव महादेव की कृपा से सेहत में सुधार आएगा। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, कुछ नया करने का सोचेंगे, बड़ा सौदा मिलने से लाभ होगा। अनुभवी जन की राय फायदेमंद रहेगी, पुराने मित्रों से मुलाकात होगी, रिश्तों में मधुरता बनी रहेगी। उपाय ये करेंगे सूर्यदेव को जल अर्पित करें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कारोबार में उम्मीद से ज़्यादा लाभ होने की संभावना है। पिता की सलाह लाभदायक रहेगी, भाई बहनों से संबंध सुधरेंगे, समाज में लोकप्रियता बढ़ेगी, प्रेम संबंध भी मजबूत बने रहेंगे। उपाय ये करें कि पिता के पैर छूकर आशीर्वाद लें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, कारोबार में धन लाभ के योग हैं, दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा, प्रेमी के साथ में कहीं घूमने फिरने जाएंगे, सामाजिक काम में व्यस्त रहेंगे। उपाय ये करेंगे गायत्री मंत्र का जप करें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। आर्थिक पक्ष मजबूत बना रहेगा, मेहनत के बल पर लाभ होगा, व्यापारिक यात्रा के योग हैं, पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, घरेलू काम बिना बाधा के पूरे होंगे। उपाय ये करेंगे ब्राह्मण को गुड़ दान करें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। अचानक लाभ के मौके मिलेंगे, अपने गुस्से पर काबू रखें, पारिवारिक मतभेद के योग हैं, नए लोगों से मुलाकात लाभदायक रहेगी, सोचे हुए कामकाज समय पर पूरे हो सकते हैं। उपाय ये करें कि मस्तक पर रोली से तिलक करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। सभी काम समय पर पूरे होंगे, जीवन साथी से कोई तोहफा मिलेगा, उलझे हुए मामले सुलझेंगे, दोस्तों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, जीवन साथी हर तरीके से पूरा सहयोग देगा। उपाय ये करें कि मंदिर में लाल कपड़ा दान करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। दोस्तों से सहयोग मिलेगा, घरेलू काम में ज़्यादा समय लगेगा, खर्चों में बढ़ोतरी होगी, लोगों के साथ में बहसबाजी होगी, सतर्क रहें, माता पिता का सहयोग थोड़ा कम मिलेगा। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए गेहूं रखें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी, नई योजनाएं बनाने में सफल रहेंगे, मीडिया कर्मियों को इस राशि के लाभ होगा, जीवन साथी पूरा सहयोग देगा, छात्रों की पढ़ाई ठीक रहेगी। उपाय ये करें कि बहते जल में गुड़ प्रवाहित करें, शुभ रंग सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। कारोबार में अचानक बड़ा लाभ होगा, लोग मदद के लिए तैयार रहेंगे, पैसे कमाने के नए साधन मिलेंगे, ऊर्जावान महसूस करेंगे, जीवन साथी से पूरी ईमानदारी बरतें। उपाय ये करें कि गाय को भीगा हुआ गेहूं खिलाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। कामकाज में कुछ बाधाएं आएंगी, धैर्य से काम लें, लाभ होगा। व्यवसायिक काम में जल्दबाजी से बचें, छात्रों को मन लगाकर पढ़ाई करने में दिक्कतें आएंगी, अपनी भाषा पर भी थोड़ा सा नियंत्रण रखें। उपाय ये करें कि किसी ज़रूरतमंद को लाल वस्त्र दान करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। अचानक बड़ा धन लाभ होगा, खास काम पूरे होंगे, फंसा हुआ पैसा वापस मिलेगा, छात्रों को मेहनत का पूरा फल मिलेगा, भौतिक सुख सुविधाओं पर रुझान भी बढ़ेगा। उपाय ये करेंगे सूर्यदेव को प्रणाम करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। अत्यधिक उत्साह में रहेंगे, हर काम लगन से पूरा करेंगे, परिजनों के साथ में समय बिता पाएंगे, घर में खुशहाली का वातावरण रहेगा, दाम्पत्य रिश्तों में मधुरता बढ़ेगी। उपाय ये करेंगे मंदिर में शहद दान करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो सेहत में सुधार लेकर आएगा। देखिए बेहद खास दिन है, देवाधिदेव महादेव का दिन है, रवि प्रदोष और कार्तिका दीपम पर्व मार्गशीर्ष महीने का बड़ा विशेष दिन है देवाधिदेव महादेव का। ऐसे में सेहत में सुधार के लिए शिवलिंग का पूजन करें और शिवलिंग के सामने अलसी के तेल का तेरह मुखी दीपक जलाएं, यानी कि तेरह बत्तियों वाला दीपक। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम सोम सूर्य अग्नि लोचनाय नमः। देवाधिदेव महादेव की तीन आंखें हैं, एक सूर्य, एक अग्नि और एक चंद्रमा। तो ओम सूर्य, ओम सोम सूर्य अग्नि लोचनाय नमः। आश्वस्त करता हूँ सेहत में निश्चित सुधार आएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।